भारत की अर्बनाइजेशन बढ़ रहा है, कोई दूसरे कॉन्सेप्ट में था, कॉन्टेक्स्ट में था। भारत में शहरीकरण बढ़ रहा है, लोग ग्रामीण इलाका छोड़ के दो कारण से पेरी अर्बन, सब अर्बन और अर्बनाइजेशन की ओर जा रहे हैं। दो कारण, एक है रोजगार मिल जाना, अवसर, रोजगार के अवसर। दूसरा, कोई सबसे प्रायोरिटी होती है तो उसका नाम है शिक्षा। बच्चे अच्छे स्कूल में पढ़ जाएंगे, ये एक एस्पिरेशनल चीज है, आकांक्षी चीज है। और उसमें से ही उसमें वो लिखा है कि सबसे चुनौती वाला काम है शहरों में स्कूल में एडमिशन मिल जाना, केजी में या क्लास वन में एडमिशन मिल जाना। ये आज की भारत की जो व्यवस्था है उसमें थोड़ा एक लिगासी इशू हम लोगों के सामने है, जो मैं बासठ साल और तिरसठ साल में जब पहुंच के हम अपना उपलब्धि के लिए आत्मसंतोष हो रहे हैं, उस समय में चुनौती भी मेरे को ध्यान में आता है। कहीं ना कहीं हमें एक मूल विषय पे रिविजिट करने की आवश्यकता है, रिपोजिशनिंग की आवश्यकता है कि हमारी शिक्षा आज कैसे गुणवत्ता के साथ सर्वव्यापी हो, सर्वस्पर्शी हो, समाज के सभी वर्गों तक जा पाए, समाज के सभी भौगोलिक इलाका में जा पाए। इसीलिए NEP ने कहा है कि शिक्षा एक्सेसिबल हो, अफोर्डेबल हो, समावेशी हो, इंक्लूसिव हो, क्वालिटी हो। ये सारा विषय इसीलिए कहा गया है। ये सारा सोच होगा कहाँ? NEP एक कंसल्टेटिव प्रोसेस है, सरकार की आदेश के कारण एक विद्वानों की सभा ने बना दिया। पंत साहब को बहुत बहुत धन्यवाद, आपने उसके हिस्सा बन के उसको पूरा किया। आगे एनसीएफ बना, उसके बारे में उल्लेख किया गया, वो आपको हैंडओवर हो गया है। पिछले तेईस तारीख को हमें आपने सौभाग्य दिया, औपचारिक रूप में NCERT को हमने सुपुर्द किया है। फिर curriculum and text book committee इकट्ठा किया गया इस बार, दुनिया की आवश्यकता और समय को ध्यान में रखते हुए। कैरिकुलम के बाद सिलेबस, सिलेबस के बाद टेक्स्ट बुक बनना, ये परंपरा रही है। लेकिन इस बार सिलेबस और टेक्स्ट बुक कमेटी एक किया, पंत जी उसकी अध्यक्षता कर रहे हैं, साकलानी जी उसकी और NCERT उसकी प्रमुख क्रियान्वयन के काम पे लगा है।
मित्रों, ये सारे को देखते हुए एक विषय ध्यान में आता है कि NCERT की पिछले 61 सालों में, 62 सालों में, 6 दशकों में चलने की एक गति और एक प्रोसेस बनी हुई है, एक संस्कार जो घर में कहते हैं, घर की संस्कार बनी हुई है।